जय श्री गणेश जी महाराज। हर माह चतुर्थी व्रत आता है, परंतु माघ माह में पड़ने वाला कृष्ण पक्ष का चतुर्थी व्रत, जिसे संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है, अद्भुत होता है, विशेष होता है। इस वर्ष मलमास भी लगा था, खरमास भी है, तो ऐसी स्थिति में नया व्रत शुरू करना शुभ रहेगा या नहीं, इस वीडियो में यही जानकारी लेंगे। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, यह व्रत परम सुखकारी है। जो महिलाएं इस व्रत को करती हैं, सौभाग्य पुत्र की प्राप्ति होती है, साथ ही संतान है तो उसकी लंबी आयु, बहुत सुखद तुरंत फल देने वाला यह व्रत माना जाता है। ऐसी स्थिति में प्रत्येक महिला को यह व्रत करना चाहिए। यह व्रत सब शास्त्रों में भी वर्णित है। अपने आप में महिलाएं सुबह ब्रह्म मुहूर्त में सब कार्य से निवृत्त होकर गणेश जी महाराज की कथा सुनती हैं, विशेष गणेश जी का पूजन करती हैं, चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद अपने व्रत को खोल लेती हैं। यह व्रत अपने आप में कई भक्तजन जो है निर्जल भी करते हैं, कई भक्तजन चाय पानी पीकर भी इस व्रत को कर लेते हैं। जिस स्वरूप में किया जाए, गणेश जी महाराज आपकी पूजा स्वीकार करते हैं, मनचाहा वरदान भी आपको देते ही हैं। ऐसी स्थिति हो रहा है यह व्रत, जैसे कि मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की जो यह तिथि है अर्थात चतुर्थी तिथि है, प्रारंभ हो जाएगी 29 जनवरी सोमवार की सुबह छः बजकर बारह मिनट से। साथ ही चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 30 जनवरी मंगलवार सुबह आठ बजकर फिफ्टी फोर मिनट से। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार, जैसे कि हिंदू धर्म में हर कार्य उदया तिथि के अनुसार और चंद्रोदय के आधार पर इस व्रत का निर्णय किया जाता है, उसी के आधार पर सोमवार का दिन रहेगा। 29 जनवरी के दिन 2023 में, माफ़ कीजिए 2024 में यह व्रत किया जाएगा। 29 जनवरी को सोमवार है, उसी दिन आप सभी इस व्रत को करें। अब ऐसे में यह प्रश्न आता है कि चंद्रोदय का क्या समय रहेगा। चंद्रोदय जैसे कि चंद्रमा को अर्घ देकर ही व्रत खोला जाता है, ऐसी स्थिति में रात को नौ बजकर सत्रह मिनट के आसपास चंद्रोदय हो जाएगा। थोड़ा बहुत जो है शहरों के अनुसार बदलाव होता है, उसी के अनुसार इसी के आसपास जो है प्रारंभ दिख जाएंगे चंद्रमा, कहने का अर्थ है। ऐसी स्थिति में आप सभी इसी समय चंद्र देवता को अर्घ दें। आप सभी के मन में यह भी दुविधा होगी कि मलमास लगाया था और खरमास चल रहा है, ऐसी स्थिति में व्रत करना नए सिरे से सही रहेगा या नहीं। तो आप सभी को बता दूं, मलमास समाप्त हो चुका है, खरमास भी पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है। शास्त्रों में कहा जाता है मलमास और खरमास के दौरान जिस अवधि में मलमास शुरू हो और खरमास चल रहा हो, या जो मलमास कह लीजिए खरमास कह लीजिए साल भर में आते हैं, इस दौरान इस मध्य जैसे शुरू होते हुए अंत तक जो है, जिस टाइम से शुरू और अंत तक, उस दौरान नया व्रत शुरू नहीं किया जाता, नए व्रत का उद्यापन नहीं किया जाता, कोई शुभ काम नहीं किया जाता। परंतु मलमास और अंत जो है खरमास समाप्त हो जाने के बाद आप सभी इस व्रत को शुरू कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रथम बार शुरू करें व्रत को, राजी खुशी करें और व्रत करते आ रहे हैं तो भी निरंतर रूप से इस व्रत को करें, यह आपके लिए बहुत उचित रहेगा।
अब आप सभी विशेष तौर पर इस व्रत में शुभ मुहूर्त जान लीजिए, जैसा कि स्क्रीन पर सभी चीज़ें लिखी हुई है। विस्तार से जानकारी आप सभी को धीरे धीरे चैनल पर मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा, जय श्री गणेश जी महाराज। कोई प्रश्न हो आपके पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे।